Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो संध्या सिलाई डिज़ाइन। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग Umbrella Frock की ड्राफ्टिंग देखेंगे प्लस थ्योरी भी देखेंगे। इसके बाद हम लोग पेपर में कटिंग करेंगे। तो इसी एक वीडियो में हम लोग थ्योरी और ड्राफ्टिंग और कटिंग सारा कुछ सीखने वाले हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो तक को लास्ट तक देखोगे तो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा। फ्रेंड्स, तो जो हमें डेली फॉलो करते हैं उनको पता है कि ये हमारे यूट्यूब पे चौदहवीं क्लास है। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सकेगी और आप हमारी सारी वीडियो को वॉच कर सकोगे, आपसे कोई भी क्लास मिस नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग सबसे पहले Umbrella Frock की थ्योरी देखेंगे, इसके बाद मेजरमेंट देखेंगे, थ्योरी देखेंगे, इसके बाद हम लोग ड्राफ्टिंग देखेंगे, बाद में हम लोग कटिंग करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज। तो फ्रेंड्स, मैंने सबसे ऊपर हेडिंग डाल ली है umbrella frock drafting plus theory. इसके बाद हमें इसकी मेजरमेंट देख लेते हैं, हमें किस किस चीज़ की नाप की ज़रूरत पड़ती है फ्रॉक बनाने में। फ्रॉक की हमें सबसे पहले लेंथ ले लेनी होती है, यानी कि हम जिसका भी फ्रॉक बना रहे हैं कितनी लंबाई उनकी चाहिए फ्रॉक की, तो वो हम लेंथ ले लेंगे। उसके बाद उसमें से एक प्लस करेंगे, एक इंच मार्जिन के लिए प्लस लूजिंग के लिए हम प्लस करते हैं। इसके बाद चोली के लिए लंबाई हम नापेंगे, तो ये हमें केवल फ्रॉक टोटल हम ये फ्रॉक की लंबाई नापेंगे। इसके बाद हम चोली की अलग से नापेंगे, तो जितनी हमारी चोली निकल के आएगी उसमें से हम लंबाई जितनी हमारी पूरी लंबाई है उतनी हम चोली माइनस कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद उसमें एक प्लस कर लेंगे और चोली में भी इसी तरह करेंगे, जितनी भी हमारी चोली बनानी है उसमें से एक इंच प्लस करना है, तो ये हमारी चोली की नाप निकल के आ जाएगी। इसके बाद हमें शोल्डर की नाप लेना होता है, तो शोल्डर का हमें जितना भी होता है उसका हम हाफ कर देंगे, तो जितना आएगा उसमें से आधा इंच हम और ऐड कर लेंगे। तो ये हमारा जैसे निकल के आया दस इंच हमारा शोल्डर है, तो शोल्डर का हम आधा करेंगे तो पाँच इंच आएगा और पाँच इंच में हम आधा इंच प्लस करेंगे तो साढ़े पाँच इंच आ जाएगा। ऐसे ही आप अपने अकॉर्डिंग निकाल लेना। इसके बाद तीरा की नाप हमें चाहिए होती है, तो दो से ढाई इंच हमें तीरा लगाना होता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अब हम मुड्ढा का आर्म होल यानी कि अपने आर्म होल की ये जो नीचे की तरफ की हमें लंबाई लेनी होती है, इसको हम इसको हम कैसे नापेंगे, हमें सीने का पांचवा भाग निकाल लेना है, उसमें से आधा इंच प्लस करना है और जो भी निकल के आएगा वहाँ पे हमें निशान लगा देना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, गला के लिए निशान लगाएंगे, तो गला को हम दो इंच पर या फिर ढाई इंच पर निशान लगाते हैं। तो दो इंच पर हम कब लगाते हैं, अगर हम छोटी बच्ची का बना रहे हैं तो दो इंच पर लगाते हैं, अगर हम बड़े लोगों का बना रहे हैं तो ढाई इंच पर लगाते हैं, ठीक है।
तो फ्रेंड्स, हमें गले की नाप कैसे लगानी होती है, बच्चों में हमें तीन से चार इंच का ही लेना होता है, ठीक है, और बड़ों में हमें अपने अनुसार ले लेना होता है। तो आगे की गले की लंबाई हमें बच्चों में तीन से चार और पीछे की दो इंच की ही लेनी होती है। तीन या चार कर सकते हो आगे, पीछे कर सकते हो केवल दो इंच, लेकिन बड़ों में आप अपने अनुसार बना सकते हो, डिज़ाइनर गला बना सकते हो या फिर गोल, जो भी, और जितनी लेंथ आपको रखनी है ये आप अपने अनुसार कर सकते हो, ठीक है। अब इसके बाद हमें सीने की नाप लेनी होती है, यानी कि चेस्ट की। तो जितना भी होगा उसमें से हमें चार इंच प्लस करना है और जो निकल के आएगा वो हम ले लेंगे, ठीक है। और इसके बाद हम क्या करेंगे, जो भी निकल के आएगा उसका हम चौथा भाग निकालेंगे और फिर हम सीने का नाप लगा देंगे। अब हम कमर का नाप लगाएंगे। तो कमर का नाप कैसे लगाएंगे, बीस इंच, जैसे कि हमारी कमर है बीस इंच, उसमें हम तीन इंच प्लस करेंगे। इसके बाद जो भी निकल के आएगा वहाँ पे हम नाप लगा लेंगे। तो ये जब मैं आप लोगों को ड्राफ्टिंग बताऊंगी तो कैसे हमें नाप लगाना है, कहाँ पे लगाना है, ये सारा कुछ मैं आपको बताऊंगी। तो फ्रेंड्स, अब हमें शोल्डर डाउन करना होगा। तो शोल्डर हमें कैसे डाउन करना होता है, अगर हम बच्चों का बच्चों के लिए फ्रॉक बना रहे हैं तो हम आधे इंच का डाउन करेंगे, अगर हम बड़ों के लिए बना रहे हैं तो दो इंच पर डाउन करेंगे अपना शोल्डर। अब हम लोग इसका मेथड देख लेते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले हमें कपड़े के फोर फोल्ड कर लेंगे, ठीक है। कपड़े को जब हम बिछाएंगे तो फोर फोल्ड कर लेंगे और हमें जितनी लंबाई घेर की चाहिए वह हम एक तरफ से नापेंगे और एक प्लस एक इंच प्लस कर देंगे उसमें। हमें कपड़े के चारों तरफ को एक जैसा रखना है, लंबाई प्लस चौड़ाई दोनों बराबर ही लेना है हमको कपड़े के घेरे की, ठीक है। तो फ्रेंड्स, चौथा नंबर देख लेते हैं। उसके बाद फोल्ड साइड के कोने से हमें कमर का चौथा हिस्सा करना है और राउंड का शेप दे देना है। हम पांचवा नंबर देख लेते हैं। फिर राउंड पर गोलाई में लंबाई के अकॉर्डिंग शेप दे देंगे, ठीक है। जैसे कि हमें गोलाई क्या देनी होती है, हमें लंबाई की जितनी भी लंबाई हो उसी के अकॉर्डिंग हम उसमें गोलाई दे देंगे। तो ये मैं आप लोगों को अब ड्राफ्टिंग दिखाती हूँ, उसमें अच्छे से समझाऊंगी।
ये हमारी
ड्राफ्टिंग है। अब हम ड्राफ्टिंग के हिसाब से पेपर में ही कटिंग लगाएंगे। तो मैं आपको ड्राफ्टिंग भी समझाती चलूँगी और पेपर पेपर में कपड़े में हमें नाप कैसे लगाना है वो साथ में दिखाती हूँ। जैसे कि ये हमारा दो मीटर का कपड़ा है, ठीक है। ये हमारा दो मीटर का कपड़ा पूरा है। पहले हम चोली निकालनी है, इसके बाद हमें ये घेर निकालना है। तो सबसे पहले हम दो मीटर के कपड़े से ऊपर की एक साइड से हम चोली निकाल लेंगे। तो चोली के लिए हमें क्या करना होता है, ऐसे हम फोल्ड करेंगे, ठीक है। फोल्ड करने के बाद हमको इसको डबल फोल्ड करना है, यानी कि हमको कपड़े के चार फोल्ड लेने हैं। तो हम ऊपर साइड से ही एक बार निकाल लेंगे, ऊपर की साइड से हम चोली निकाल लेंगे, क्योंकि हमें चोली निकालने के लिए ज़्यादा कपड़ा नहीं चाहिए, तो हम ऐसे ही फोल्ड कर लेंगे। ऐसे फोल्ड करने के बाद ये हमारे चार कपड़े में निकल के आएगा, इधर से हमारा कपड़ा बंद रहेगा। तो अब हम बंद कपड़े के बंद के भाग की तरफ से अब हम क्या करेंगे, इसकी लंबाई नापेंगे। तो जितनी भी हमारी लंबाई आ रही है उसमें से हम एक इंच प्लस करेंगे। एक इंच प्लस क्यों करते हैं, नीचे की तरफ हमारा सिलाई में जाएगा और ऊपर की तरफ सिलाई में जाएगा, ठीक है। इसलिए हम यहाँ पे लंबाई पूरी टोटल नाप लिए, इतनी हमारी लंबाई आई, ठीक है। पूरी चोली की केवल हम यहाँ पे ले रहे हैं, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इधर कपड़े के बंद भाग की तरफ से हमें गले के लिए निशान लगाना है। तो गले के लिए हमें निशान लगाना है, जैसे कि हम अगर छोटे बच्चों का बना रहे हैं तो दो इंच पर लगाएंगे, अगर हम बड़ों के लिए बना रहे हैं तो ढाई इंच पर लगाएंगे। तो मैं ये बड़े के लिए बना रही हूँ, ढाई इंच पर मैंने निशान लगा दिया, ठीक है। ये हमने निशान लगा दिया। और इसके बाद हमें गले की लेंथ कितनी रखनी है, अगर हम बच्चों का बनाते तो तीन या चार रख लेते, लेकिन हम बड़ों के लिए अगर बनाना है तो आप अपने अनुसार इसको ले लीजिए, जितनी भी आपको लेंथ रखनी है। और इसमें जैसे भी शेप देना है आप गले में अपने अनुसार शेप दे सकते हो। इसके बाद इधर से अगर गोलाई दे रहे हो तो आधे इंच का डाउन करना है और इसमें गोलाई दे देनी है। अब हमको शोल्डर के लिए नाप लगाना होता है। तो शोल्डर हम अगर यहाँ से गले के पास से लेते हैं तो इधर अगर बच्चों को बना रहे हैं तो हम दो इंच लेंगे, अगर हम बड़ों के लिए बना रहे हैं तो हम ढाई इंच पर या तीन इंच पर निशान लगा लेंगे। अगर हम ज़्यादा हेल्दी लेडीज़ का बना रहे हैं तो तीन इंच पर लगा लेंगे, नॉर्मल लेडीज़ का बना रहे हैं तो ढाई इंच पर ही निशान लगाएंगे, ठीक है। अगर यहाँ से ले रहे हैं कपड़े के बंद भाग से तो यहाँ हम पाँच इंच पर निशान लगाएंगे, पाँच और छः इंच पर, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे। नीचे की तरफ हमें आर्म होल का निशान लगाना होता है। तो ये हमें कितनी लंबाई में लेना होता है, हमारा चेस्ट जितना है, जिसका भी हम फ्रॉक बना रहे हैं तो जितना चेस्ट है, चेस्ट का हम पांचवा भाग निकालेंगे। जैसे इधर लिखा हुआ है हमारा पांचवा भाग, तो हम चेस्ट का पांचवा भाग निकाल के ऐसे निशान लगा देंगे। ऐसे निशान लगाने के बाद फिर हमें ये वाली लाइन कैसे बनानी होती है, इधर से हम कपड़े के बंद भाग से बिल्कुल सीने का अपना चौथा भाग निकालेंगे। ये देखो, सीना बटे चार भाग प्लस दो इंच। तो अब हम इधर से चौथा भाग निकालेंगे, यहाँ पे हमने निशान लगाया, उसमें प्लस दो इंच किया, जितना भी हमारा सीने का चौथा भाग आया ये हमारा निशान है, उसमें हमने दो इंच प्लस किया, ये हमारा निशान है। अब हम ये वाले निशान से इन दोनों निशान को ऐसे मिला देंगे तो ये हमारा एक बॉक्स बन के तैयार हो जाएगा। इसके बाद हमको इसको डाउन कैसे करना है, अगर हम बच्चों के लिए बना रहे हैं तो इसको हम आधे इंच पर डाउन करेंगे केवल, अगर हम बड़ों के लिए बना रहे हैं तो इसको हम दो इंच पर डाउन करेंगे। तो ऐसे हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है बिल्कुल सेंटर से। और इसके बाद हमको इसमें आर्म होल का शेप दे देना है, निशान लगा देना है, यानी कि गोलाई कर लेनी है। तो ये हमारा इतना कंप्लीट हो गया। अब हम क्या करेंगे, नीचे पे आएंगे, नीचे साइड हमें यहाँ ये हमें कमर मिलेगी, तो यहाँ पे हम कमर के लिए निशान लगाएंगे। तो कमर के लिए निशान हमें जितनी भी कमर की गोलाई है उसमें से हम आ, उसका फोर्थ पार्ट लेंगे और फोर्थ पार्ट लेने के बाद हम इसमें तीन इंच प्लस करेंगे। ऊपर साइड हमने दो इंच प्लस किया है, नीचे साइड हम तीन इंच प्लस करेंगे। तो नीचे साइड तीन इंच क्यों प्लस करेंगे, क्योंकि यहाँ पे हमारे बीच में प्लेट पड़ती है तो यहाँ पे हमारा एक इंच चला जाता है और दो इंच हम कपड़ा मार्जिन के लिए लेते हैं, इसलिए यहाँ पे हम तीन इंच प्लस करते हैं। तो हमारी कमर जितनी भी है उसका हमने निशान लगाया, इधर इतना हमने निशान लगा लिया और तीन इंच प्लस करके ये निशान लगा दिया। अब हम क्या करेंगे, इन निशानों को ऊपर वाला निशान और नीचे वाला निशान ऐसे हमको अपने पहले तो हमने नाप वाला निशान लगा देना है और फिर इधर से मार्जिन के कपड़े वाला निशान लगा लेना है। ये हमने निशान लगा लिया। अब हमको क्या करना होता है, इधर से तो अब हम प्लेट डालने के लिए निशान यहाँ से लगाएंगे, कपड़े के बंद भाग से बिल्कुल सेंटर से ऐसे साढ़े चार इंच पर हमने ये निशान लगा दिया। ऊपर की तरफ भी हम साढ़े चार इंच पर निशान लगाएंगे और ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेंगे और चोल अपने प्लेट का शेप दे देंगे। तो यहाँ पे हमें चारों कपड़े में आगे पीछे तो दोनों कपड़ों में चार साइड हमें प्लेट डालनी है, चार बार पड़ेगी, आगे की तरफ दो और पीछे की तरफ दो। तो ये मैं अभी आपको जब कट करके दिखाऊंगी तो बताऊंगी कहाँ कहाँ पे हमें प्लेट डालना है। तो अब हम इसको कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स हमने ये कट कर लिया है। अब हमको क्या करना होता है, हमें अब हमें ये जो हमने इधर साइड जो हमारे मुड्ढे होते हैं तो इनको हमको हल्का सा आधा इंच डाउन करना होता है। तो आधा इंच हम कैसे डाउन करते हैं, इधर साइड हम आधा इंच पर निशान लगाते हैं और इधर हमारा बिल्कुल साइड से कपड़ा कटता है, इधर हम थोड़ा सा डाउन करते हैं। इससे क्या होता है, हमारा शोल्डर गिरता नहीं है, बहुत ही आराम से फिटिंग के साथ में ये आ जाता है। तो हम इसको कट कर लेंगे। ये हमें पूरे कपड़े में ही कट करना है। अब हमको ये कट करने के बाद हम पीछे का पार्ट निकाल देंगे। ये हमने पीछे वाला पार्ट निकाल दिया है। अब हम आगे वाले पार्ट में क्या करेंगे, ये जो हमने आर्म होल कट किया है, आर्म होल में हमें आगे वाले पार्ट में आधे इंच का और भी डाउन करना होता है। आधा इंच और डाउन करने के बाद ऐसे फिर ये हमें कटिंग कर लेनी होती है। ये कटिंग केवल हम आगे वाले पे करते हैं और पीछे वाले पे नहीं करते हैं। अब फ्रेंड्स हमने ये कट कर लिया है और आगे वाला ये आर्म होल भी हमने कट कर लिया है। अब हमको क्या करना होता है, जैसे हमने इधर चार इंच पर निशान लगाया था, साढ़े चार इंच पर यहाँ पे निशान लगाया था और साढ़े चार इंच पर ये लंबाई ली थी, सेम ऐसे ही प्लेट हमें इस साइड भी डाल लेनी है, इधर से नाप लेके और ऊपर साइड तो हम इसको डाल लेते हैं। इसको हमको निकाल देना होता है। सेम ऐसी ही प्लेट हम पीछे वाले में भी डाल लेंगे। तो फ्रेंड्स ये हमारे अम्ब्रेला फ्रॉक की चोली कंप्लीट हो गई है। तो इसको हमको ऐसे ही सिलना होता है। अगर आप गला पेपर पेस्टिंग यानी कि बकरम के साथ में बना रहे हो तो ये कट नहीं करोगे। पेपर पेस्टिंग बकरम के साथ में इसको पलट के फिर निकालोगे अपना गला, तो इसको अगर आप वैसे बना रहे हो तो कट नहीं करना है। अगर आप ऐसे ही गला पलट के बनाओगे तो फिर इसको कट कर लेना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स अब हम इसको साइड में रखते हैं। अब हमको कट करना होता है इसका जो भी घेरा वाला कपड़ा होता है, जो हमने अपने फ्रॉक के लिए नाप लगाया था, तो ये हमारा दो मीटर का कपड़ा बचेगा ऐसे। इसको हमको क्या करना होता है, इसके हमें फोर फोल्ड करने होते हैं। तो हमने जैसे ये लिया, इसको कपड़े को डबल फोल्ड किया और ये जो हमारे एक्स्ट्रा कपड़े हैं इसको हम कट करके निकाल देंगे। तो फ्रेंड्स ये हमने कट करके निकाल लिया है। अब हमको क्या करना होता है, इसके हमें फोर फोल्ड करना है। एक बार हमने ऐसे फोल्ड किया और ऐसे फोल्ड कर देंगे, ठीक है। ये हमारा फोल्ड हो गया। फोल्ड होने के बाद ये हमारा बंद भाग है, कपड़े का बंद भाग इधर साइड है, तो कपड़े के बंद भाग की तरफ से हमें लंबाई लेनी है। तो इसको हमको चौकोर पूरा जितना हम इधर लेंगे सेम उतना ही इधर लेंगे और उतना ही इधर लेंगे, उतना ही इधर लेंगे, जितनी हमारी लंबाई घेर की है उतनी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ऊपर की साइड से ऊपर की साइड से हमें कमर के लिए नाप लगानी होती है। तो कमर जितना भी है उसका हम फोर्थ पार्ट करेंगे और उसमें दो इंच प्लस करेंगे। दो इंच कपड़े के मार्जिन के लिए प्लस करते हैं। तो प्लस करने के बाद हमको क्या करना होता है, जितनी हमारी कमर है तो जितनी भी हमारी कमर है उसका फोर्थ पार्ट हमने ले लिया। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, नीचे की तरफ हमें जितनी भी नाप है हमारी चौथा भाग में, तो यहाँ पे हमने इसको निशान लगाया। अब हम इसको गोलाई कैसे देते हैं, ऐसे ही इंची टेप रखते जाएंगे, जितने में हमने इधर निशान लगाया उतने में ही हम इधर भी निशान लगाएंगे। ये याद रख ध्यान रखना है, हमारा ये बिल्कुल सेंटर पे ही रहना चाहिए इंची टेप साइड में। ऐसे ही हमें पूरे में गोलाई लगा लेंगे। इससे क्या होता है, ऐसे गोलाई लगाने से हमारा कमर में जो हम ये वाली गोलाई देते हैं बहुत ही अच्छी तरह से आ जाती है, वरना ये अगर हमारा कटिंग में गड़बड़ हो गया तो फिर हमारा फ्रॉक बहुत ही ख़राब लगने लगता है, ठीक है। ऐसे ही हम पूरे में निशान लगा लिए। अब ये हमने पूरे में निशान लगा लिया और ऐसे ही इनको हमको मिला देना और सेम ऐसे ही हमें कटिंग कर लेनी है। तो ये हमें कमर फ्रॉक की कमर कट करने का बहुत ही अच्छा तरीका है। तो ऐसे ही आप किसी भी फ्रॉक का कटिंग करो तो सेम ऐसे ही कर लो। अब इसके बाद अब हम क्या करेंगे, हमने यहाँ से लंबाई लेना है। ये हमने कमर कट कर में निशान लगाया, कमर के बाद हमें यहाँ से नीचे की तरफ अपने फ्रॉक की लंबाई लेनी है। तो फ्रॉक की लंबाई हमने कैसे बताया था, जैसे कि हमने जितनी भी हमें पूरी टोटल फ्रॉक की लंबाई है उसमें से हम अपनी चोली का माइनस कर देंगे जितनी हमने चोली निकाली है। चोली निकालने के बाद हमें इसमें एक इंच प्लस करना है और यहाँ पे हमें निशान लगा लेना है। तो ये हमने लगा लिया। तो जितना हमारा इंची टेप में आया है ऊपर से, तो जैसे ये मैंने तीन इंच पर निशान लग ऊपर से नीचे की तरफ तीन पे निशान लगाया, सेम ऐसे ही हमें पूरे जितनी आपकी लंबाई आ रही है पूरे फ्रॉक की, वैसे ही हमें ऐसे तीन तीन पर पूरे में निशान लगा लेना है, जैसे हमने कमर के लिए निशान लगाया था। ऐसे ही घुमा घुमा के हमको निशान लगाना है। इससे क्या होगा, हमारी फ्रॉक का शेप बहुत ही अच्छा आएगा, बिल्कुल गोलाई के साथ में बनेगा।
तो अब हमने ये निशान लगा लिया फ्रेंड्स। अब हम इनको ऐसे ही जैसे हमने निशान लगाया है इनमें ऐसे सेम गोलाई दे देंगे। ये हमने गोलाई दे दी, ये हमारा घेर बन के कंप्लीट हो गया। अब हम इसको कट कर देंगे, इसको कट कर देंगे। तो जैसे कि हमने ये बताया था ये फोर फोल्ड में होता है, तो ये भी हमारा फोर फोल्ड में है। ये जैसे मैंने ड्राफ्ट बनवाया है। तो फ्रेंड्स ये हमारा घेरा भी कंप्लीट हो गया है और चोली भी कंप्लीट हो गई है। सबसे पहले हमें चोली अपनी कंप्लीट कर लेना है सिलाई लगा के। इसके बाद हमें घेरा को भी कंप्लीट कर लेना है। तो घेरा में हमें कुछ नहीं करना होता है, इधर साइड में सिलाई लगानी होती है, इधर साइड में, और इसमें अपने चोली में इसको मिला के सिलाई लगा लेनी होती है। इसके बाद नीचे साइड हमें मोड़ के सिलाई लगानी होती है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना ताकि आने वाले हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you.